नमस्कार फ्रेंड्स, आज हम लोग देखेंगे बायोसिंथेसिस ऑफ कैटकोलमाइंस। सबसे पहले देख लेते हैं कि कैटकोलमाइंस होता क्या है। तो कैटकोलमाइंस एक स्पेसिफिक हार्मोन्स, स्पेसिफिक केमिकल्स का ग्रुप होता है, जिसके अंतर्गत एपिनेफ्रिन हार्मोन जो कि एड्रिनल ग्लैंड से सिक्रेट होता है, साथ में नॉन एपिनेफ्रिन हार्मोन जो भी एड्रिनल ग्लैंड से सिक्रेट होता है, एक डोपामाइन होता है, ब्रेन रिलेटेड catecholamine होता है। ये सब, ये तीनों जो है एक तरह से न्यूरोट्रांसमीटर होते हैं, यानी कि नर्व टू नर्व कनेक्शन के लिए ये जिम्मेदार होते हैं। तो कैटकोलमाइंस के अंतर्गत एपिनेफ्रिन भी आता है, नॉन एपिनेफ्रिन भी आता है और साथ में डोपामाइन भी आता है। They are found within the C N S, P N S and adrenal gland. तो central nervous system, peripheral nervous system और एड्रिनल ग्लैंड में ये कैटकोलमाइंस पाए जाते हैं। इंट्रोडक्शन अगर देखें तो कैटकोलमाइंस बेसिकली एक इसमें जो है एक कैटकॉल ग्रुप होता है और एक इसमें एमिन ग्रुप जुड़ा होता है। तो दो केमिकल से मिलकर बना होता है, एक तरह का न्यूरोट्रांसमीटर होता है ये कैटकोलमाइंस न्यूरोट्रांसमीटर जो नर्व टू नर्व कनेक्शन के लिए, जो नर्व सिनॉप्टिक ट्रांसमिशन जो होता है उसके लिए जिम्मेदार होता है। तो इस कैटकोलमाइंस में कैटकॉल होता है और एमिन्स होता है। तो कैटकॉल और एमिन्स से मिलकर बनता है कैटकोलामिन्स। इसका स्ट्रक्चर आप लोग देख पा रहे हो, कैटकॉल जिसमें दो हाइड्रोक्सिल ग्रुप जुड़ा हुआ है और एमिन ग्रुप भी है। अगर इसके बायोसिंथेसिस के नज़रिए से अगर देखेंगे तो फिर टायरोसिन एक महत्वपूर्ण कंपोनेंट होता है इसके बायोसिंथेसिस के लिए। बिना टायरोसिन मॉलिक्यूल्स के ये जो कैटकोलमाइंस है इसका निर्माण नहीं हो पाता। स्पेसिफिक कैटकोलामिन्स डिपेंडेंट एंजाइम के भी ज़रूरत पड़ता है, जो आगे देखेंगे। टायरोसिन हाइड्रोलाइसिस एक इम्पोर्टेंट लिमिटिंग एंजाइम होता है जो कैटकोलामिन्स पाथवे के लिए डोपामिन नॉन एपिनेफ्रिन के फॉर्मेशन में इम्पोर्टेंट रोल प्ले करते हैं। सिंथेसिस या फिर कहना चाहिए biosynthesis of epinephrine and non epinephrine हम लोग देखेंगे। तो सिंपल से इस फ्लो चार्ट के माध्यम से हम लोग देखने जानने की कोशिश करेंगे कि एपिनेफ्रिन और जो नॉन एपिनेफ्रिन साथ में डोपामिन, इसका बायोसिंथेसिस या संश्लेषण किस प्रकार का होता है।
तो सर्वप्रथम एल फेनिल फेनिलेनिन एक केमिकल होता है जो हमारे बॉडी में पाया जाता है। ये जो है टेट्राहाइड्रो बायो बायोप्टेरिन, जिसका टेट्राहाइड्रोबायोप्टेरिन एक केमिकल के साथ मिलता है और एल टायरोसिन का निर्माण करता है। ये इस इस एल टायरोसिन के निर्माण में फेनिल फेनिल बैलेनाइन हाइड्रोक्सिलेस ये जो है इम्पोर्टेंट रोल प्ले करते हैं। ये एल टायरोसिन बाद में टायरोसिन हाइड्रोक्सिलेज एंजाइम की उपस्थिति में टेट्राहाइड्रोबायोप्टेरिन के साथ मिलकर एल डोपा में चेंज हो जाते हैं। ये एल डोपा पायर पायरिडॉक्सल फास्फेट की उपस्थिति में L aromatic amino acid decarboxylase enzyme के साथ मिलकर डोपामिन में बदल जाते हैं। तो इस तरह से आप लोग देखिए कि डोपामिन का निर्माण हो गया, किस प्रकार हुआ। एल फेनालिन पहले बना, एल फेनालिन से एल टायरोसिन बना, एल टायरोसिन से एल डोपा बना, एल डोपा से डोपामिन बना है। कुछ कुछ एंजाइम जो ऐड हो रहे हैं उसको भी याद रखना है। तो डोपामिन का फाइनली फॉर्मेशन हुआ, इसमें एस डोपामिन के साथ एस्कॉर्बेट जुड़ेंगे और नॉन एपिनेफ्रिन का निर्माण करेंगे। इस क्रिया में जो है डोपामाइन बीटा हाइड्रोक्सिलेज ये एंजाइम सहायता करेंगे। ये नॉन एपिनेफ्रिन बाद में एडिनोसाइन मेथियोनिन से मिलकर phenyl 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 ethanolamine N methyl transferase enzyme की उपस्थिति में एपिनेफ्रिन में बदल जाता है। तो इस प्रकार इनका बायोसिंथेसिस या संश्लेषण होता है। डोपामिन ही नॉन एपिनेफ्रिन में चेंज होता है, एपिनेफ्रिन नॉन एपिनेफ्रिन एपिनेफ्रिन में चेंज हो जाता है। तो इस प्रकार इसका सिंपल सा बायोसिंथेसिस होता है। इसके अलावा कॉम्प्लेक्स बायोसिंथेसिस भी हम लोग देखेंगे। Dopamine dopaminergic synapse and dopamine metabolism. तो डोपामिन मेटाबॉलिज्म किस प्रकार होता है वो हम लोग इस डायग्राम के माध्यम से समझने की कोशिश करेंगे। तो टायरोसिन के मिल जाने से एल डोपा का निर्माण होता है। एल डोपा जो है बाद में डोपामिन का निर्माण करते हैं। डोपामिन एक इम्पोर्टेंट न्यूरोट्रांसमीटर या कैटकोलमिन्स होते हैं। ये डोपामिन जो है सिग्नल ट्रांसडक्शन डोपा के रूप में कुछ यूज़ होता है, कुछ जो है डोपामिनेस डोपामाइन रिसेप्टर्स के रूप में यूज़ होते हैं, कुछ पोस्ट सिनाप्टिक मेम्ब्रेन्स के रूप में ये डोपामिन काम आते हैं। तो इस प्रकार विभिन्न कार्यों में इस डोपामिन का यूज़ कर लिया जाता है।
Store and release of of store and release of catecholamines अगर देखें तो catecholamines are stored in and released from synaptic vesicles. तो ये स्टोर एंड रिलीज ये सिनाप्टिक वेसिकल्स वाले एरिया में, जहाँ सिनाप्टिक नॉब, जहाँ सिनाप्टिक जंक्शन होता है, उस एरिया में ये स्टोर और रिलीज किए जाते हैं ये catecholamines. Once catecholamines have been synthesized they are transported into synaptic vesicles for later release. तो catecholamine सिंथेसिस जैसे ही होता है ये सिनाप्टिक वेसिकल में भेज दिया जाता है। Catecholamines neurons used a vesicular monoamine transporter. तो न्यूरॉन्स जो है एक तरह से वेसिकुलर मोनोएमीन ट्रांसपोर्टर की तरह काम करते हैं और ये जो है न्यूरोट्रांसमीटर की तरह एक तरह से एक्टिविटी करते हैं। तो इसमें सिनाप्टिक ट्रांसमिशन की क्रिया को इस डायग्राम के द्वारा दर्शाया जा रहा है। टायरोसिन से डोपा जो बना, डोपामिन में कन्वर्ट हो गया, बाद में बाद में इसमें जो है सिनाप्टिक ट्रांसमिशन की क्रिया होता है। तो नेक्स्ट हम लोग देखेंगे hormones of adrenal medulla. Adrenal gland के दो पार्ट होते हैं, adrenal cortex and adrenal medulla. Adrenal cortex वाले रीजन को हम लोग देख चुके हैं, एड्रिनल मेडुला वाला रीजन अब देखेंगे। एड्रिनल मेडुला वाले रीजन में बेसिकली तीन हार्मोन पाए जाते हैं। इसमें क्रोमाफिन जो सेल होते हैं वो, जो कलरफुल जो सेल होते हैं वो catecholamines का ग्रुप सिक्रेट करते हैं, जो जिसमें एपिनेफ्रिन, नॉन एपिनेफ्रिन, डोपामिन ये सब आते हैं। ये जो है बहुत ही महत्वपूर्ण हार्मोन या केमिकल सब्सटेंस होते हैं या न्यूरोट्रांसमीटर होते हैं। ये स्ट्रेस के प्रति जो है एक्शन शो करते हैं, स्ट्रेस मैनेजर हार्मोन कहलाते हैं या फिर triple F hormone, fear flight fight यानी कि ट्रिपल एफ हार्मोन भी ये कहलाते हैं।
बायोसिंथेसिस एक बार फिर से अगर देखें सूत्र के रूप में तो टायरोसिन टायरोसिन का फार्मूला अपने को पता होना चाहिए। एल टायरोसिन होता है। एल टायरोसिन जो है टायरोसिन हाइड्रोलेस एंजाइम की उपस्थिति में H four bioprotein H four biopterin जो कि एच टू बायोप्टेरिन बदल जाता है, बदल कर जो है डोपा का फॉर्मेशन करता है। ये डोपा जो है डोपा कार्बोक्सिलेज एंजाइम की उपस्थिति में सी ओ टू बाहर निकाल कर डोपामिन में बदल जाते हैं। ये डोपामिन बाद में विटामिन सी, कॉपर और ऑक्सीजन लेकर डोपामिन बीटा ऑक्सीडेज एंजाइम के साथ मिलकर नॉन एपिनेफ्रिन में बदल जाते हैं। ये नॉन एपिनेफ्रिन एडिनोसिल्थोआइसोनेस से एडिनो सिथमोसाइस्टीन सिस्टीन इसमें बदलकर तो phenyl phenyl phenethanol amine N methyl transferase इस एंजाइम की उपस्थिति में एपिनेफ्रिन में बदल जाते हैं। तो ये केमिकल फार्मूला के रूप में शो करना जरूरी है बायोसिंथेसिस ऑफ कैटेकोलामाइंस को। तो सबसे पहले टायरोसिन, टायरोसिन का फार्मूला याद होना चाहिए। एल टायरोसिन जो है, एल टायरोसिन डोपा में बदलते हैं, ये डोपा जो है डोपामिन में बदलते हैं, डोपामिन नॉन एपिनेफ्रिन में बदलता है, नॉन एपिनेफ्रिन फिर एपिनेफ्रिन में बदलता है। तो इस प्रकार कैटेकोलामाइंस जो हार्मोन्स ग्रुप है उसका बायोसिंथेसिस या निर्माण एड्रिनल ग्लैंड में ही होता है। बाद में ये ब्लड के माध्यम से फ्लो होकर सिनाप्टिक ट्रांसमिशन के समय, नर्व कंडक्शन के समय इम्पोर्टेंट रोल प्ले करते हैं। रेगुलेशन catecholamine का अगर देखें तो स्प्लैचनिक नर्व के द्वारा इनका कंट्रोल किया जाता है, कुछ एंजाइम के द्वारा भी ये प्रभावित होते हैं। कॉर्टिकॉइड्स हार्मोन्स जो है कॉर्टिकॉइड एंजाइम्स के ग्रुप जो है इस पर कंट्रोल करते हैं। स्टोरेज, अगर स्टोरेज कहाँ होता है ये catecholamine, तो क्रोमाफिन ग्रैन्यूल्स जो कि पाए जाते हैं एड्रेनल ग्लैंड में, तो इस एड्रेनल ग्लैंड के क्रोमाफिन ग्रैन्यूल्स में ये स्टोर किए जाते हैं। Associated with ATP, magnesium and calcium, तो इनसे जुड़ा हुआ होता है, इससे एसोसिएट होता है magnesium, ATP, calcium, magnesium ATPase से ये जो है एसोसिएट होते हैं। रिलीज अगर कहाँ होता है तो कहाँ छोड़े जाते हैं, तो एक्सोसाइटोसिस क्रिया के द्वारा जो कैल्शियम डिपेंडेंट जो एक्सोसाइटोसिस जो क्रिया होता है उस उसमें जो है रिलीज किए जाते हैं। Stimulated by cholinergic and beta adrenergic, तो इस इन एंजाइम्स जो beta energy adrenergic and cholinergic जो एंजाइम्स होते हैं इसके द्वारा स्टिमुलेट कर, कर दिए जाते हैं। इसके अलावा इनहिबिटेड बाय अल्फा एड्रीनर्जिक, तो इस अल्फा अल्फा एड्रीनर्जिक के द्वारा जब आ, के एंजाइम्स अल्फा एड्रीनर्जिक के एंजाइम्स के द्वारा जब इनहिबिट किए जाते हैं तो भी ये catecholamines रिलीज किए जाते हैं। अपटेक कब किए जाते हैं, तो uptake conservation of hormone and termination of signal, इस समय जो है अपटेक किए जाते हैं। catecholamine रिसेप्टर के रूप में काम करते हैं, तो फिर अल्फा वन अल्फा टू, इसके अलावा अगर देखें तो बीटा वन बीटा टू जो है ये रिसेप्टर का काम करते हैं। तो उपरोक्त अध्ययन से हमें यहाँ पता चलता है कि catecholamines एड्रिनल ग्लैंड के कॉर्टेक्स वाले पार्ट से सिक्रेट होने वाले हार्मोन्स का ग्रुप होते हैं, जिसके अंतर्गत एड्रेनालिन, नॉन एड्रेनालिन और डोपामिन होते हैं। इनका सिंथेसिस इनका सिंथेसिस अगर देखें तो टायरोसिन मॉलिक्यूल्स और विभिन्न एंजाइम्स के मिलने से इनका निर्माण होता है और ये सिक्रेट किए जाते हैं नर्व टू नर्व कंडक्शन के समय, सिनॉप्टिक ट्रांसमिशन के समय ये रिलीज़ किए जाते हैं। Thank you.